हम सब सोचते हैं कि जिन्दगी में एक दिन ऐसा सुभाएंगे कि हमें उस पाहार इबादियों से रुबरू करने का मौका में होगे आज बैसा ही सुभाएं कुछ चंद लोगों के साथ हम निकल पड़े हैं उस खुआप को करीब से जीने के लिए कुछ खुआप छुट जाते हैं तो कुछ अधुरे रह जाते हैं इसलिए इस सफर बहुत कीमती है हमारे लिए उसक जामके सभाएं ऊहते हैं देख्चे देख्चे हम पहुच गए गड़ो बाधन पर एवी नौर्ट बिंगोल का एक छोटा सा हिल स्टेशन है यासे ही उचे उचे पाहारी रास्ते शुरू हो जाते हैं एक तरफ उचे पाहार तो एक तरफ खाई जात जाते बाधिश पढ़ना शुरू हो गए पहारों का मसम कब बदल जाते हैं पता ही नहीं चलता है अब हम पहुच गए है फागों पे बहुत बारिश हो रहा था इसलिए कुछ टाइम रुकना पड़ा हमें बारिश रुकने के बाद हम उदर गई फागों बिसिकली एक पिकनिक स्पॉर्ट ही पुइंटर सीजन में बहुत लोग यहापे पिकनिक मनाने आते हैं झाल टता है अधका बेंग बारिश में उली च्टेव थाम आजिए स्पॉर्ट प्राइम पिकनिक के अति में लेवां इसलिए स्पॉर्ट कुछ देर रुकने के बाद हम निकल पड़े हमारा दुसरी मंजिल पे आस्मानों का रंग हर दम बदल रहा था कुछ देर भाद हम पहुच गए पापुर खेती में यह भी एक पिकनिक स्पोट है पर यहाँ पे हर दिन बहुत सारे लोग खुमने भी आते हैं कुछ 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 भी आते हैं इस नदी के लहरों की आवास और इस पहारी ठंडी हावा दिल को खुश कर दिया हम सब इस एक एक पल को जी रहते थोड़ी देर बाद हम चल पड़े अब हमारा मन्जिल है लाभा अब जाना है और भी उचाई पे पहारी की उन उचाई को छोने के लिए किसी ने ठीकी कहा आए मन्जिल से बहतर सफर यादगार होते हैं हम सब इस सफर का मज़े लेते हुए चल पड़ी हम मत पड़ेगा यचाई लाद witnesses कर दो कर दो